Hello friends, welcome to be update for all channel. तो फ्रेंड्स, न्यू notification आउट हुआ है, तो चलिए इसके बारे में हम लोग डिटेल्स जानते हैं। और डिटेल्स जानने से पहले अगर आप इस चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि मैं जब भी गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड वीडियो डालूंगा then notification सबसे पहले आपके तक पहुंचेगा। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो नेम ऑफ द पोस्ट क्या है? Rajasthan RSMSSB COMPUTER ONLINE FORM 2021। Post date 3 सितंबर 2021 को पोस्ट किया गया है। एंड डेट देखते हैं, इंपॉर्टेंट डेट्स कब से आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए 8/9/2021 से इस फॉर्म को अप्लाई किया जा सकता है और लास्ट डेट 7/10/2021 तक अप्लाई कर सकते हैं। और लास्ट डेट फ़ी पेमेंट करने का 7/10/2021 तक दिया हुआ है। और एग्ज़ाम डेट भी यहाँ पर मेंशन कर दिया गया है कि दिसंबर 2021 को एग्ज़ाम होगा। और admit card before exam, okay, exam के पहले आप लोग का एडमिट कार्ड दे दिया जाएगा। तो एप्लीकेशन फ़ी देखते हैं कि कौन से कैंडिडेट्स के लिए कितने फ़ी लगेंगे। तो जनरल ओबीसी के लिए 450 रुपये लगेंगे, ओबीसी एनसीएल के लिए 350 रुपये, एसटी एससी कैंडिडेट्स अगर आप हैं देन आपके लिए 250 रुपये लगेंगे, ओके, 250 रुपये। And correction charge, correction charge 300 रुपये लगेंगे, ओके, सुधारने के लिए। इसीलिए फ्रेंड्स मैं बताना चाहूँगा कि आप फॉर्म डालते समय गलत नहीं कीजिएगा, नहीं तो करेक्शन का चार्ज 300 रुपया लग जाएगा, ओके। और पेमेंट मोड देखिए क्या रहेगा। पेमेंट मोड देखिए e Mitra centre, okay, and debit card and credit card, net banking से आप पेमेंट कर सकते हैं। एंड एज लिमिट में आते हैं कि एज लिमिट क्या होना चाहिए इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। तो मिनिमम एज देखिए 18 साल होना चाहिए, कम से कम उम्र 18 साल होना चाहिए और मैक्सिमम एज ज़्यादा से ज़्यादा 40 साल होना चाहिए। और एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा as per the rules, okay. तो देखिए अगर आपका एज इक्कीस अठारह से लेकर के 40 के बीच में है देन आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप S T S C candidates हैं देन आपको एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा as per the rules, okay, जो रू-, जो गवर्नमेंट जॉब में दिए जाते हैं, ओके। देखिए तो आप टोटल पोस्ट में आते हैं कि टोटल पोस्ट इसमें कितने हैं, 250 है। तो देखिए post name computer, okay, non T S P, total post 220 है। एलिजिबिलिटी क्या चाहिए, बैचलर डिग्री विथ मैथमेटिक्स होना चाहिए, statistics, economics as a subject और C C C exam passed N I E L I T और certificate of part 1 A B C by I S I Kolkata और O level certificate from N I E L I T और I T I certificate in C O P S D P C S, okay. अगर इतने क्वालिफिकेशन आपके पास है देन आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। क्लियर। और देखिए अगर टीएसपी के लिए अप्लाई कर रहे हैं देन इसमें पोस्ट तीस है, जिसके लिए qualification diploma in computer science engineering और certificate course Rajasthan state information technology. Okay, तो इतने सारे अगर आपके पास क्वालिफिकेशन है देन आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। क्लियर क्लियर हो गया फ्रेंड्स। चलिए देखिए, अब देखते हैं कि कौन से कैटेगरी के लिए कितने पोस्ट हैं। तो देखिए यूआर के लिए उनासी पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस के लिए, ईडब्ल्यूएस कास्ट के लिए बाईस, ओबीसी के लिए छियालीस, ईबीसी के लिए ग्यारह, एससी के लिए पैंतीस, एसटी के लिए छब्बीस, टीएसपी एरिया के लिए तीस एंड सहरिया के लिए एक एंड टोटल पोस्ट इसमें दो सौ पचास है। क्लियर। चलिए देखते हैं अब एग्ज़ाम में किस टाइप का क्वेश्चन और कितने मार्क्स का पूछा जाएगा। तो देखिए इसमें क्वेश्चन रहेगा पार्ट ए में आप लोग का जनरल नॉलेज पे क्वेश्चन पूछा जाएगा, ओके, जिसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन तीस रहेंगे, ओके, तीस तो क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा और टोटल मार्क्स भी तीस नंबर का रहेगा। क्लियर। एंड पार्ट बी में देखिए स्टैटिक इकोनॉमिक्स एंड मैथमेटिक्स पूछा जाएगा, जिसमें कि क्वेश्चन सत्तर क्वेश्चन रहेंगे और सत्तर मार्क्स का रहेगा, जिसमें कि आप लोग को दो घंटा का टाइम दिया जाएगा इस एग्जामिनेशन के लिए। और देखिए according to the syllabus there will be hundred hundred question of multiple choice question. Okay, तो आपका ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन रहेगा एक सौ, okay, and there will be negative marking. अगर आप एक तो क्वेश्चन गलत करते हैं देन उसका मार्क वन अपॉन थ्री काटा जाएगा। Okay, and minimum qualifying marks shall be forty percent of total marks of examination. तो एग्जामिनेशन में आप लोग का मिनिमम क्वालिफा क्वालिफाइंग मार्क्स कितना मांगा गया है, चालीस परसेंट मांगा गया है। ओके, यानी कि सौ सौ मार्क्स में से अगर आप चालीस नंबर से ऊपर लाते हैं, चालीस नंबर से ऊपर लाते हैं देन आपका बहुत ज़्यादा चांसेस बन जाता है इसमें सिलेक्शन होने के लिए। ओके, तो चलिए देखते हैं कि किस तरह से फॉर्म को सही तरीके से आप डाल सकते हैं। तो देखिए पॉइंट नंबर वन तो मैंने बता दिया कि आठ सितंबर से लेकर के सात अक्टूबर तक आप इस फॉर्म को डाल सकते हैं। Point number two, point number two तो मैंने जस्ट बताया आपको, clear. And point number three, document eligibility, ID proof, address detail, basic details collect करके रखें, clear. And point number four, kindly scan the documents related the requirement form. जो जो डॉक्यूमेंट्स आपको रिक्वायरमेंट किया गया है वो डॉक्यूमेंट्स स्कैन कीजिएगा, फ़ोटो, साइन, आईडी प्रूफ और भी इत्यादि। Okay, and point number five, before submit the application form must check preview and all column carefully. तो जैसे ही आप सबमिट करते हैं तो आप प्रीव्यू एक बार चेक कर लीजिएगा, नहीं तो करेक्शन का चार्ज इसमें बोल दिया गया है तीन सौ रुपये लगेंगे। सो जब भी आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे then complete final submit करने से पहले एक प्रीव्यू का ऑप्शन देता है, वहाँ से आप लोग चेक कर सकते हैं। ओके, क्लियर क्लियर फ्रेंड्स। चलिए देखिए, एंड पॉइंट नंबर लास्ट है जिसमें आप लोग को एक प्रिंट लेना है फाइनल सबमिट के बाद। ओके, एक प्रिंट लेके रखना है ताकि जब भी एडमिट कार्ड आए then उसके उसमें जो कुछ नंबर दिया हुआ रहेगा, रेफरेंस नंबर वगैरह, उसी उसी के थ्रू आप एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, एंड तो इतना ही इन्फॉर्मेशन मेन मेन टॉपिक को हम लोग रखे हैं। ओके, अगर आप और भी रीड करना चाहते हैं about this about this notice then आप रीड कर सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आप इस फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं then इसका भी लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ओके, अगर आपको वीडियो से हेल्पफुल लगा हो then इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्सों में शेयर कीजिए ताकि वो भी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकें। ओके, तो जय हिंद, जय भारत।